Welcome dear student. Today we learn class 12th lesson 5 Love Across the Salt Desert, यानी नमक के रेगिस्तान प्यार। This lesson is written by Keki N Daruwalla. तो के के एन दारूवाला है, उसके द्वारा ये लव स्टोरी है लिखी गई है। तो अबाउट the writer, सबसे पहले अपन राइटर के बारे में लेते हैं। तो Keki N Daruwalla is well known, well known यानी फेमस। के के एन दारूवाला है वो एक प्रसिद्ध Indian short story writer and poet, वो एक लघु कहानी लेखक और कवि हैं। Was born in Lahore in 1937 और इनका जन्म है वो लाहौर के अंदर उन्नीस सौ सैंतीस में हुआ था। Keki N Daruwalla began his career as a government servant and was also a member of the Commonwealth Observer Group to Zimbabwe in 1980. तो कल की के के एन दारूवाला है, उन्होंने अपना कैरियर है या जीवनवर्ती है वो एक सरकारी नौकर के रूप में शुरू की और वो कॉमनवेल्थ गेम जो 1980 में जिम्बाब्वे में हुए थे उसके ऑब्जर्वर ग्रुप के मेंबर भी थे या सदस्य भी थे। His writings reflect sensitivity to human feeling, और उनकी जो लेखनी है उसके अंदर मानवीय भावनाओं की जो संवेदना है वो झलकती है। He has authored several books and is recipient of Sahitya Akademi award, और उन्होंने कई किताबें हैं उनकी रचना की, ऑथर यानी लिखी, एंड is recipient, recipient यानी प्राप्तकर्ता, ऑफ साहित्य अकादमी अवार्ड, और उन्होंने साहित्य अकादमी अवार्ड है वो भी प्राप्त किया। तो बच्चों अब अपन अबाउट द स्टोरी यानी इस स्टोरी में क्या है उसके बारे में लेते हैं। तो the story love across the salt desert, और ये जो कहानी love across the salt desert है, narrate the triumph of human will, और ये मानवीय जो इच्छा शक्ति है उसकी जीत का इसके अंदर वर्णन है, एंड डिटर्मिनेशन और दृढ़ संकल्प का। Every individual is capable of achieving remarkable feats provided he has a strong will to do so. और इसके अंदर ये कहा गया है कि प्रत्येक व्यक्ति है वो अपनी इच्छा है और जो बहादुरी के कार्य हैं उनको पूरा कर सकता है, बशर्ते कि उसके अंदर इसको करने की एक दृढ़ इच्छा शक्ति हो। तो बच्चों इसके अंदर विकल्प रहित जो संकल्प है उसके बारे में बताया गया है कि कोई भी व्यक्ति यदि कोई दृढ़ संकल्प किसी चीज़ के लिए कर ले तो उसको, उसको करने से कोई भी रोक नहीं सकता है। तो ये इस स्टोरी के अंदर जो दृढ़ संकल्प है उसकी कहानी अपन को बताई गई है।
तो बच्चों, ये अपन, ये अपना जो भारत है वो इंडिया का ये मैप है और इसके अंदर ये तो आपका आ गया राजस्थान का क्षेत्र, ये तो आ गया राजस्थान और ये गुजरात स्टेट पड़ता है। और इस गुजरात के अंदर ये जो क्षेत्र है ये कच्छ का रन आता है और ये यहाँ पर पाकिस्तान है, ये सीमावर्ती क्षेत्र है और ये अपनी इंटरनेशनल बाउंड्री है। तो यहाँ की ये स्टोरी है वो ली गई है। इस स्टोरी का मुख्य पात्र कौन है? जमन। तो जमन किधर से है? इंडिया साइड से। और जमन का जो फादर है उसका नाम क्या है? आफताब। और जमन का जो घोड़ा है उसका क्या नाम, ऊँट है उसका क्या नाम है? अलरखा। तो ये करेक्टर हैं वो अपन को इधर से मिलते हैं। इसके साथ में ही एक करेक्टर अपन को इंडिया साइड से और मिलेगा और जिसका क्या नाम है? नजब। नजब एक क्या है? स्मगलर है। और जो अपनी पाकिस्तान साइड है वहाँ से अपन को इस स्टोरी की जो हीरोइन जिसका क्या नाम है? फातिमा है, उसका वर्णन आएगा। फातिमा का जो फादर है वो एक लंबा चौड़ा मासल व्यक्ति है जिसका नाम कालेसा है और वो एक लौंग विक्रेता है। ये अपना जो इंटरनेशनल बॉर्डर है, इस इंटरनेशनल बॉर्डर के अंदर जो क्रॉसिंग पॉइंट है इनका वो है पिलर नंबर 1066। कौन सा है? पिलर नंबर 1066। ये जो कच्छ का इलाका है, इस कच्छ के इलाके के अंदर जो सबसे ऊंची पहाड़ी की जो चोटी है वो है काला डूंगर। क्या नाम है? काला डूंगर। और उस काला डूंगर से यदि अपन बहुत दूर तक देख सकते हैं और यहीं पर एक परंपरा के अनुसार वो पंचमाई पीर है, उसकी पूजा करके ये लोग ये यात्रा ही करते हैं। तो ये अपना इंडिया आ गया और इधर क्या आ गया? पाकिस्तान। ये पाकिस्तान का ये इलाका है, इसको अपन सिंध बोलते हैं। क्यों बोलते हैं कि जो सिंधु नदी है ना वो यहाँ से आती हुई यहाँ आकर के अपने इसकी यहाँ समुद्र के अंदर गिर जाती है। तो ये सिंध इलाका है, वो आएगा। खावदा और सरबेला दो गांव आते हैं, एक तो खावदा और एक सरबेला। खावदा गांव है ये इनका है और सरबेला है वो बॉर्डर के नज़दीक का गांव है। तो इन चीज़ों का अपन को वर्णन देखने को मिलेगा। तो बच्चों अपन ओरिजिनल जो स्टोरी है उसको स्टार्ट करते हैं। उससे पहले आप इस चैनल को सब्सक्राइब करो, इस वीडियो को अपने साथियों के साथ में शेयर करना और कमेंट सेक्शन में किसी प्रकार की कोई कमेंट्स हो तो वो ज़रूर लिखना। तो the drought in Kutch had lasted for three successive year. Successive यानी क्रमागत रूप से या लगातार, कंटिन्यूअसली। कच्छ के अंदर जो सूखा है वो लगातार तीन वर्ष से जारी था। Even when cloud were sighted they passed by. और यहाँ तक कि जब कभी कुछ बादल हैं वो दिखाई देते, लेकिन वो भी फिर वहाँ से गुजर जाते।
Ignoring the starring striking country country यानी इलाका। और वो ये जो पीड़ित क्षेत्र था उस पीड़ित क्षेत्र को नज़रअंदाज करके चले जाते। कौन? बादल। The monsoon had so to speak, और मानसून के लिए तो अपन ऐसा कह सकते हैं, फॉरगोटन द लैंड, इस इलाके को भूल गया था। The Rann like a paralysed monster, और जो रन है वो like a paralysed monster, monster दैत्य को कहते हैं, तो वो एक पैरालाइज्ड यानी लकवाग्रस्त या विदाउट मूवमेंट वाला जो दैत्य है उसकी तरह पड़ा हुआ था। Its back covered with scab and scar tissue, और ये, ये जो रन रूपी दैत्य है ना, इसकी जो पिछवाड़ा है वो बिल्कुल सूखी परत की तरह था। And scar tissue and dried blister skin, और उसके ऊपर घाव के ऊतकों के निशान थे और साथ में ही फफोलेदार उसकी सूखी है वो चमड़ी हो गई थी। ऐसा दैत्य जो बिल्कुल मूवमेंटलेस पड़ा हुआ हो और उसकी जो चमड़ी है वो सूख गई हो, फफोलेदार हो गई हो, उस पर घावों के निशान हो, इस तरह उस रन की स्थिति थी। The earth had cracked and it looked as if chunks of chunks of, और जो पृथ्वी है वो सूख गई थी और ये ऐसे लग रही थी कि ये चंक्स ऑफ यानी टुकड़े टुकड़े हों इसके अंदर। It has been baked in a kiln, और इसके इसको एक मिट्टी का जो भट्टा होता है, ईंट बनाने का जो भट्टा होता है, उसके अंदर इसको सेका गया हो। And then embedded in the soil crust, और बाद में इसको जो भू पर पट्टी है उसके अंदर बैठा दिया गया हो या रख दिया गया हो। The cattle became thin and emaciated, emaciated जीर्ण शीर्ण या दुबला पतला, और जो जितने भी जानवर हैं वो कमज़ोर और दुबले पतले हो गए थे। The oxen died, और यहाँ तक कि जो ऑक्सन या बैल हैं वो तो मर गए। The camel alone survive comfortably, केवल ऊँट है वो ही आराम से जिंदा रह पाया। Feeling feeding on the bawal camel thorn, और बावल नाम का एक झाड़ी होती है जिसको अपन ऊँट की झाड़ी भी बोलते हैं, वो खा करके ऊँट जिंदा था। Then one day the cloud rolled in like wine skins, और एक दिन क्या हुआ कि जो बादल हैं वो मसक की तरह लुढ़क करके आए। एंड the lightning cracked, और बिजलियां हैं वो चमकने लगी। And the wine skin burst, और मसक रूपी जो बादल हैं वो फट गए। इसका मतलब बरसात बहुत ज़्यादा हुई। Though two years have passed since the drought ended, हालांकि दो वर्ष हो गए हैं जब से कि ये सूखा है उसका अंत हुआ है। Everyone remember that it first rained on the day when Fatima enter the village और गांव में प्रत्येक व्यक्ति जानता है, अच्छी तरह से वो दिन याद है कि गांव में बरसात दो वर्ष पहले उस दिन हुई थी जिस दिन फातिमा ने गांव में प्रवेश किया था। तो who is Fatima? Fatima इस स्टोरी की हीरोइन है और कहाँ से बिलोंग करती है? ये पाकिस्तान से बिलोंग करती है। This is how she came और ये कैसा हुआ इस स्टोरी के अंदर इसके बारे में बताया गया है। What would he not do for her उसने उसके लिए क्या नहीं किया। The daughter of the spice seller जो कि एक लौंग विक्रेता की पुत्री थी। सी जिसको कि who smelt of clove जिसके अंदर लौंग एंड सिनामन सिनामन दालचीनी, जिसके अंदर लौंग और दालचीनी की खुशबू आती थी। Whose laughter had the timbre of ankle bells और उसकी हंसी है वो पाजेओं की खनक की तरह थी। हुज तो यहाँ पर जो फातिमा है उसकी ब्यूटी का वर्णन किया गया है। Whose eyebrow were like a black wisp of the night और उसकी आंखें हैं वो, उसकी आंखों की जो भौएं हैं वो कैसी थी? वो रात्रि की, रात्रि रूपी काली लटाएं हैं, लटे हैं उनकी तरह थी। And whose hair was the night of itself और उसके जो बाल हैं वो अपने आप में रात थे, इसका मतलब उसके बाल बहुत काले थे। For her he would cross the salt desert और उसी उसी सुंदर लड़की के लिए उसने इस साल्ट डेजर्ट या नमक का जो रेगिस्तान है उसको पार किया। He had stayed the day at Kala Dungar he had stayed the day at Kala Dungar वह जो काला डूंगर है वहाँ पर एक दिन के लिए या दिन के लिए ठहरा, ए ब्लैक हिल। और काला डूंगर मैंने आपको पहले बताया था कि काला डूंगर है वो एक हिल टॉप है कच्छ की, और वो सबसे ऊंची जगह है जहाँ से अपन दूर तक देख सकते हैं। A black hill capped with basalt और एक काली चोटी है जो कि ज्वालामुखी से निकला हुआ जो नमकीय पदार्थ है उससे बनी हुई है। The highest in the Kutch और ये कच्छ के अंदर सबसे ऊंची जगह है। और बच्चों यहाँ पर एक सनसेट पॉइंट भी है। He has set his camel उसने अपने ऊंट को वहाँ बैठा दिया। अलरखा, जिसका क्या नाम है? अलरखा। फ्री टू क्रॉप, ये एक बार क्वेश्चन आया था अपने एग्जाम के अंदर कि नजब है उसके ऊंट का क्या नाम था? तो अलरखा नाम था। Free to crop on the baul trees और जो ऊंट है उसको स्वतंत्र छोड़ दिया गया जिससे कि वो बाउल ट्री खा सके। At dusk he paid homage to the footprint of the Panchmai Pir और शाम के समय वहाँ पर जो पंचमाई पीर का एक स्थान है हिल टॉप, यानी उस पहाड़ी के शिखर के ऊपर, वहाँ पर उसने उसकी पूजा की, उसको श्रद्धांजलि दी। He left some food there and started beating on his thali. उसने वहाँ पर कुछ भोजन है उसको रख दिया और एक थाली है वो बजाने लग गया। Across to the custom here, जैसे कि अकॉर्डिंग यानी के अनुसार, according to the custom here, और जैसे कि यहाँ पर परंपरा है, in a few minutes jackal materialised and gobbled up the food. सियार हैं वो वहाँ पर उपस्थित हो गए और उस पूरे के पूरे भोजन को निगल गए। This was auspicious, और इस प्रकार से यह एक शुभ बात थी। If they had not turned up he would have considered the ill effect of the omen. और यदि वो शियार वहाँ पर नहीं आते और ऐसा नहीं करते तो इस प्रकार यह एक बुरी बुरी बात माना जाता द ओमन यानी शकुन के ऊपर। Seriously enough to have cancelled the journey, और इस प्रकार से गंभीर रूप से यह भी हो सकता था कि उस जर्नी है उसको भी कैंसिल या निरस्त करनी पड़ती। A lamp was lighted in Pir's honour every night on the hill top, और इस उस हिल टॉप के ऊपर प्रत्येक रात को एक लैंप है वो पीर के सम्मान के अंदर जलाई जाती थी। एंड the flame, और उसकी ज्वाला है, could be seen all the way from Khavda. तो खावदा नामक जो गांव है ना, उस खावदा नामक गांव से उसको देखा जा सकता था। Over a hundred years earlier the Panchmai Pir had touched the salt wastage. और कई वर्षों पहले, over a hundred years earlier, लगभग सौ वर्ष पहले, the Panchmai Pir had touched these salt wastage. तो पंचमाई पीर है वो उन साल्ट वेस्ट के अंदर यात्राएं किया करते थे। Accompanied a legend had it by a jackal, और जैसे कि एक कहानी है कि उनके साथ में एक जेकल या सिहार हुआ करता था। रिक्लूसिव बाय हैबिट, और ये जो शियार है ये एक एकांत प्रिय या वैराग्य वाला एक जानवर होता है। He used to retire to thorn jungles, और वह उसको इन थॉर्न यानी कांटे वाले जो जंगल्स हैं, झाड़ियां हैं, उन जंगल में छोड़ दिया जाता था। Where apart from his vulpine companion none else dare to disturb his nocturnal trysts. और वहाँ पर उस जंगल के अंदर उसके जो <clears throat> लोमड़ी जो साथियाँ हैं वो आ जाते, और इसके अलावा कोई भी अन्य जो है वो उनकी रात्रिकालीन नॉक्टर्नल यानी रा, रात्रिकालीन जो गुप्त भेंट है उनको डिस्टर्ब करने का साहस नहीं था। The custom of feeding the jackal had lingered since then, और इस प्रकार से जो शियार को खिलाने की परंपरा है वो उसी समय से है, यानी आज से लगभग सौ वर्ष पहले से यह परंपरा पंचमाई पीर के समय से ही जारी है।
Najab bowed before the flame and set out. Najab है, उसने अपना जो सिर है वो उस ज्वाला के सामने झुकाया और वहाँ से वह रवाना हो गया। सेट आउट यानी रवाना होना। He left behind the camel thorn shrubs and the area of famous for its savanna. तो he left behind the camel thorn, और जो ऊँट की जो झाड़ियाँ हैं उसको उसने पीछे छोड़ दी, श्रब्स झाड़ियों को, and the area once famous for its savanna of stunt grass, और उस इलाके को भी छोड़ दिया जो एक बार सवाना की जो छोटी छोटी घास है ना उसके लिए कभी प्रसिद्ध था, उस इलाके को भी उसने छोड़ दिया। But now sere and brown as desert, लेकिन अब ये इलाका है वो सूखा था और बिल्कुल ब्राउन, इतना भूरा था रेगिस्तान की तरह। He had left behind all human habitations, और उसने अपने पीछे हर प्रकार की जो मानव बस्तियां हैं उनको भी छोड़ दी। During Kuran being the last village, और कुरन है वो आखिरी गांव था, यानी बॉर्डर के पास में ये अंतिम गांव था। For the next three day he would not see anything any bhungas, और अगले तीन दिन तक उसको कुछ भी दिखाई नहीं देने वाला था, यहाँ तक कि जो भुंगाज यानी कि वहाँ के जो घर है ना, कैसे घर होते हैं भुंगाज, those one room one houses, जो कि एक रूम के घर होते हैं, मिट्टी के बने हुए होते हैं, सर्कुलर the base, और आधार के ऊपर तो ये गोल होते हैं, but tapering into the conical, लेकिन धीरे धीरे वो शंक्वाकार हो जाते हैं। Thatch and thatch roof of the top, और उनकी टॉप के ऊपर घास की छप्पर होता है। Now only the sand sand scapes stretched out before him, और अब उसके सामने केवल जो लहरदार मिट्टी है वही बची थी, माइल्स अपॉन माइल्स, जो मीलों मीलों दूर तक थी। Water splashed in the chagals, और उसकी जो छगल है उसके अंदर पानी है वो छलक रहा था। With the name of Pir on his lips, और उसने पीर के नाम पर अपने उसके फोटो पर पीर का नाम था। नजब हुसैन सेट फोर्थ, और इस प्रकार से नजब हुसैन यानी इस स्टोरी का जो हीरो है नजब, उसका पूरा क्या नाम है, नजब हुसैन। नजब हुसैन है वो आगे बढ़ा। नजर Najab's diffidence was notorious among his friends. Diffidence अपन संकोचनशीलता या शाइनेस को कहते हैं। तो Najab's diffidence was notorious among his friends, Najab की जो संकोचनशीलता है वो उसके दोस्तों के साथ में बहुत ज़्यादा इनफेमस थी, कुख्यात थी। He was known to have blushed at the mere mention of a girl, और वह केवल एक लड़की के मेंशन यानी वर्णन से ही वो उसके चेहरा लाल हो जाता था। A strangely introverted lad with dreamy eyes, वो एक विचित्र प्रकार का अंतर्मुखी लड़का था जिसकी आंखों के अंदर सपने थे, स्वप्नशील था। No one had ever associated with him any act of bravado और कोई भी व्यक्ति है वो उसके बहादुरी के कार्य के अंदर शामिल नहीं हो सकता था। His father Aftab would say और उसका पिताजी आफ्ताब है वो कहा करता था, all the all that my ancestor and I have acquired during a hundred years और जितना भी मैं और मेरे पूर्वज हैं उन्होंने सौ वर्ष में कमाया है, this lead lead छोकरे हुए लड़के को बोलते हैं, will squander away तो वह लड़का है उन सब चीज़ों को बर्बाद कर देगा, खो देगा। Not because he is spendthrift इसलिए नहीं कि वह फिजूल खर्च है, but because he will be too shy to change money for लेकिन वह इतना ज़्यादा शर्मीला है कि to charge money for what he sell क्योंकि उस वह जो कुछ बेचेगा ना उसको मांगने के लिए ही बहुत ज़्यादा शर्मिंदा है, इसलिए उसको वसूल नहीं कर पाएगा। तो ये नजब के बारे में उसके फादर ने बताया। He had crossed the Rann on four occasion earlier तो नजब है उसने चार बार अपने पिताजी के साथ में उस रन को पार कर लिया था, यानी चार बार यात्राएं कर ली थी। Though he had turned twenty only a month ago हालांकि वह बीस वर्ष का एक महीने पहले ही हुआ था। But each time he had either accompanied his father or that wily old smuggler Zaman लेकिन प्रत्येक बार जब वह रन को क्रॉस किया तो या तो उसका फादर उसके साथ में था या वाइली यानी दुष्ट <clears throat> या फिर दुष्ट जो स्मगलर तस्कर जमन है वो उसके साथ में था। The veteran of a hundred illegal trips in Sindh Sindh और ये जो इस स्मगलर जमन है ना वो वेटरन यानी अनुभवी था। इस सिंध के अंदर सौवीं यात्राएं करने के अंदर अनुभवी कौन था? ये इस स्मगलर जमन या तस्कर जमन था। Each time they had taken tendu leaf worth about five hundred और प्रत्येक बार वो लगभग पाँच सौ रुपये की तेंदू की पत्तियां अपने साथ में ले जाते and sold it across the border और इसको बॉर्डर के पार बेच देते फोर ट्वेंटी हंड्रेड लग ट्वेल्व हंड्रेड बारह सौ रुपये के अंदर। तो पाँच सौ की खरीदते और बारह सौ की बॉर्डर पार ये बेच देते, यानी कि तेंदू की पत्तियां ये इंडिया से पाकिस्तान के लिए ले जाते। But between the pay of the officials लेकिन जो अधिकारी हैं उनको भुगतान करने के बाद में, एंड टू the intermediaries और बिचौलियों को, who arrange the sale of beedi जो कि उस बीड़ी की पत्ती को बेचने में उनकी सहायता करते या व्यवस्था करते, leaf to the mens who took the camel out to graze और उन लोगों को भी देना पड़ता जो उनके ऊँटों को चराने की व्यवस्था करते, एंड टू the friend और रिलेटिव और उन दोस्तों को और संबंधियों को, who harboured them जो उनको शरण देते। There was precious little left और इन सब लोगों को भुगतान करने के बाद में बहुत कम बच पाता। It was just enough to buy some used terylene garments और इसके बाद में वो कुछ काम में लिए हुए टेरिलीन के कपड़े हैं, वो खरीदते। And then it was time to make the long trek back across the desert और इसके बाद में वो अपनी लंबी यात्रा है, वो वापस क्रॉस करके उस डेजर्ट यानी रेगिस्तान को पार करके इंडिया के लिए आते। It was during one of these trips और इन्हीं यात्राओं के दौरान एक यात्रा के अंदर that they had stayed with Kale Shah the clove seller. वो लोग हैं, वो काले शाह जो कि एक लौंग विक्रेता था पाकिस्तान साइड के अंदर, तो उसके वहाँ पर रुके थे। He is a distant relative of your mother, यह आपकी जो मदर है उसका दूर का रिश्तेदार है। His father had told Najaf, उसके पिताजी ने नजब से कहा। काले शाह वाज टाल, काले शाह लंबा था, एंड वेल फ्लेश्ड और अच्छा मासलदार था, and his thick jowl face और उसका मोटा ताज़ा ताजे जो गाल हैं, गालों वाला जो चेहरा था, हैड पर्पल टिंज उसके ऊपर बैंगनी कलर था, about it as if somewhere along the way, ऐसा मानो कि कोई चीज़ है वो कहीं से it had got stuck with a discoloured patch, इसका जो बदरंग चेहरा है उसके ऊपर आकर के कोई अलग चीज़ लग गई हो या चिपक गई हो। He always wore a तहमत of black and white checks, और वो हमेशा काले और सफ़ेद रंग की जो चौखानों की तहमत है वो पहने करता था। With within a day Najaf discovered that the fellow was an absolute rogue. एक दिन नजब को इस चीज़ का मालूम चला कि ये फेलो यानी ये जो काले सा है वाज एन एब्सोल्यूट रग, ये इतना पूर्ण रूप से इतना दुष्ट व्यक्ति है, who drove such a cursed bargain, उसने एक ऐसा बार्गिन यानी सौदा किया, that for the first time in his hearing, कि उसने पहली बार सुना, father started mouth obscenities, obscenities यानी गाली, गालियाँ, कि पिताजी को पहली बार गालियाँ देते हुए कब सुना, क्योंकि ये जो काले सा है वो एक पूर्ण रूप से दुष्ट व्यक्ति था और उसने एक ऐसा सौदा कर दिया था, ऐसा घाटे का सौदा कर दिया था कि फादर है वो उसको गालियाँ दे रहा था। ऐसा जमन पहली बार सुनता है।
But his daughter Fatima was a hoor with eye so bright लेकिन उसकी पुत्री फातिमा है। हूर उर्दू का शब्द है बच्चों, इसका मतलब होता है वेरी ब्यूटीफुल वो इतनी ज़्यादा सुंदर थी सो ब्राइट इतनी चमकीली थी, उसकी आंखें इतनी चमकीली थी that they would have lit up the darkness of the underworld कि उसमें इतनी शक्ति थी कि जो पाताल लोक का जो अंधेरा है, उसको भी वो प्रकाशित कर सकती थी। She was taken by this quiet pleasant young man taken by यानी अट्रैक्टेड और वो जो लड़की फातिमा है, वो इस युवा और सुनहरे जो युवक है, उससे आकर्षित हो गई। So ready with his smiles इसलिए उसने so ready with his smiles और वो उसकी जो स्माइल है, उस युवक की जो स्माइल है, उससे अट्रैक्टेड हो गई। But she could hardly elicit word out of him elicit यानी निकालना या प्राप्त करना। लेकिन वह उस युवक से एक शब्द भी नहीं निकलवा पाई। फातिमा हैड बीन और जो Fatima under pressure to get engaged to someone in the village और फातिमा के ऊपर दबाव था कि वह गांव के किसी व्यक्ति के साथ में सगाई कर ले। Known for his slurred speech जिसको कि स्लर्ड यानी अस्पष्ट, उसकी जो वाणी है उसके लिए उसको जाना जाता था। एंड ग्रोटेस्क्यू स्टेमर और उसकी जो हकलाना है वो बहुत ही बेहुदा या फूहड़पूर्ण था। ग्रोटेस्क्यू यानी उपहासपूर्ण था। उसका जो हकलाना है वो बहुत ही उपहासपूर्ण था। ऐसे व्यक्ति के साथ में शादी करने का फातिमा पर दबाव था। Just my luck to run into mutes और इस पर फातिमा कहती है कि मेरा जो लक है वो गूंगों के अंदर है, क्योंकि जिसे संबंध होने वाला है, दबाव है, वो तो हकलाता है और अस्पष्ट बोलता है, और जिससे वह आकर्षित हो गई थी, जिसको वह प्यार करने लग गई थी, वो कोई शब्द बोलता नहीं है। She thought, उसने सोचा, but then as she caught him staring at her, लेकिन थोड़ी देर बाद उसने देखा कि वह उसको घूर रहा है। She laughed back, वह एक बार पुनः हंसी। And in the evening when Fatima repeated the performance, और शाम को एक बार पुनः फातिमा ने अपना जो प्रदर्शन वैसा ही किया, वैसे ही हंसी। And her face flooded with excitement, और उसका जो चेहरा है वो उत्तेजना से लाल हो गया। एज if मानो कि she dared him to take the next step, कि वो ऐसा साहस कर रही हो कि वो अगला कदम उठाए। He had flung his arms around her in a reckless dizzy, और उसने अपनी जो आंखें हैं, अपनी जो बाहें हैं, वो चारों ओर उसके कर दी। रेकलेस यानी लापरवाह या असावधान, उस डीजी मोमेंट यानी उस एक डिजी मोमेंट होता है एकदम जो ट्रांस की व्यवस्था, ट्रांस की अवस्था होती है ना उसके अंदर, या चक्कर खाने वाली जिसमें दिमाग काम नहीं करता उस अवस्था के अंदर। यस, हाँ, he would come again, कि वह वापस आएगा। He told her, उसने उसको कहा। And he saw her start with disbelief for he seemed to have answer her. And saw her start, और उसने देखा कि विथ डिसबिलीफ, उस अविश्वास के साथ में, for he seemed to have answer her, कि वह उसको उत्तर देगा, इन आर्टिकुलेटेड क्वेश्चन, उस अव्यक्त क्वेश्चन का, उस अव्यक्त क्वेश्चन का वह जवाब देगा। वुड ही कम अगेन, क्या वो वापस आएंगे क्या? This time he would come alone with no father or uncle to cramp his style, cramp his style. अगली बार वह अकेला आएगा, ना तो पिताजी और ना ही अंकल साथ में होगा जो कि उसकी स्टाइल या शैली है उसको कंट्रोल कर दें। एंड और एज he left, जैसे ही वह वहाँ से चला, he looked behind to find her gaze following him, तो उसने जाते हुए देखा कि उसके पीछे वो उसको घूर करके देख रही थी। Her eyes like a pair of storm lantern in the dark, और उसकी आंखें, किसकी आंखें? फातिमा की जो आंखें हैं वो ऐसे दिख रही थी कि एक लालटेन का जोड़ा हो एक अंधेरे के अंदर, ऐसा वो दिख रही थी। Ever since he he his return to Khavda, और जब से वो खावदा के लिए लौटा है, यानी वो खावदा अपने गांव आया है, Najab had been straining to get away, Najab है had been straining to get away, Najab है वो वापस जाना चाहता था। What was there about the Rann that he did not know, उस रन में ऐसा क्या था कि वो उसको नहीं जानता है। He could cross the Rann in daylight, वह दिन के समय में भी उस रन को पार कर सकता है। Live woken up by a shout from Zaman, अच्छा लिव अलोन स्टारलाइट, और यहाँ तक कि लिव अलोन स्टारलाइट, और वह जो तारों की रोशनी है उसी के अंदर वो चल पड़ा। A thing none of his elders had dared to do, और उसने ऐसा काम कर दिया कि उसके बड़े लोग हैं उन्होंने भी ऐसा करने का कभी साहस नहीं किया था। एंड वन मॉर्निंग, और एक सुबह, आप Aftab was woken up by a shout from Zaman, Aftab है उसको जगाया गया एक तेज आवाज़ के द्वारा जो जमन कह रहा था, बोल रहा था। <coughs> What does the old rogue want? अरे वो दुष्ट व्यक्ति क्या चाहता है? He muttered rubbing his sleepy eyes. उसने वह बुदबुदाया अपनी आंखों को रगड़ते हुए। Zaman asked about Najab whereabout. और जमन है वो नजब के ठौर ठिकाने के बारे में पूछ रहा था। तो थैंक यू डियर स्टूडेंट, अगले वीडियो में आपको नेक्स्ट पार्ट बताया जाएगा। ओके।